वेरी गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका। चलिए ध्यान दीजिएगा, आज का ये सेशन है, इसको कंप्लीट देखना है दोस्तों, है ना। लेट के लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ। पहला प्रश्न देखते हैं। देखिए, किस जिले के नंदनी माइंस में देश का पहला मानव निर्मित जंगल बनकर तैयार हो गया है? तो ऑप्शन यहाँ पर है, ध्यान दीजिएगा इसको। इसका जो सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी है, दुर्ग। ओके, ध्यान दीजिए, इसके संबंध में देखते हैं। ये है कि दुर्ग जिला के जो है नंदनी माइंस में देश का जो है पहला मानव निर्मित जंगल बनकर तैयार हो गया है और करीब तीन सौ अंठावन हेक्टेयर क्षेत्र में फैले इस जंगल में दोस्तों 2021 में बयालीस प्रकार के बयासी हज़ार तीन सौ बीस पौधे लगाए गए थे। और इस जंगल के लिए दोस्तों नंदनी माइंस की जो है खाली पड़ी ज़मीन का जो है उपयोग किया गया है। इसके चारों ओर सत्रह किलोमीटर क्षेत्र में तार फेंसिंग की गई है ताकि जो है जंगल सुरक्षित रह सके। और ये याद रखने की यहाँ एक झील भी है दोस्तों, जिसे पक्षियों की जो है ब्रीडिंग ग्राउंड के रूप में विकसित किया जा रहा है। ओके, तो ये ऐड करिएगा किस जिले में, तो दुर्ग जिला। ओके, चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। ये है, देखिए, किस जलप्रपात के दोनों छोर में इंद्रधनुष पार्क का निर्माण किया जाएगा? तो ऑप्शन यहाँ पर है, ध्यान दीजिएगा इसको। करेक्ट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर ए है, चित्रकूट जलप्रपात, जो कि किस जिले में है, बस्तर। ओके, ध्यान दीजिएगा इसके संबंध में। तो ये है कि मिनी नियाग्रा के नाम से प्रसिद्ध दोस्तों चित्रकूट जलप्रपात के दोनों छोर है ना, चित्रकूट व तीर्था में इंद्रधनुष जो है पार्क का निर्माण किया जाएगा। और मनोरंजन की सुविधा का विस्तार करने के लिए दोस्तों सात करोड़ बारह लाख रुपए की लागत से इसका निर्माण किया जाएगा। और जलप्रपात के दोनों छोर में दोस्तों पार्क नहीं होने से यहाँ पर्यटक नहीं रुकते हैं, इसीलिए इसका निर्माण किया जाएगा। ओके, तो ये ऐड करिएगा, है ना। चलिए, हाल ही में चर्चित बेलगहना गांव यह किस जिले में स्थित है? तो बेलगहना गांव यहाँ पर ऑप्शन है दोस्तों, करेक्ट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर सी है, ये बिलासपुर में है। ओके, चलिए देखते हैं। तो ये याद रखिएगा दोस्तों कि छत्तीसगढ़ के जो है बिलासपुर जिले के तखतपुर ब्लॉक का जो है बेलगहना गांव, जहां अपनी घोंघा नदी को बचाने के लिए ग्राम सभा से संविधान पारित करा लिया गया है। और प्रदेश में ऐसा पहली बार हुआ है दोस्तों जहां तय संविधान के मुताबिक अब जो है नदी के नदी और आसपास जो है प्लास्टिक कचरा फेंकना मना है और डुबान क्षेत्र के खेतों में रासायनिक खाद और दवाओं का प्रयोग नहीं किया जाएगा। और इसके अलावा दोस्तों तय निर्धारित दिनों के लिए नदी के आसपास मवेशी चरा सकेंगे। ध्यान दीजिएगा कि इसके अलावा भी संविधान की तरह यहाँ नियम बनाए गए हैं। और ये ऐड करिएगा दोस्तों कि बेलगहना गांव एक छोटी नदी घोंघा के किनारे बसा हुआ है। तो ये घोंघा नदी किस जिले में प्रवाहित हो रहे हैं? तो बिलासपुर। ठीक है, पूछा जा सकता है एग्जाम में। ओके, इसको ऐड करिएगा। चलिए ये है। और आप लोग का जो सपोर्ट मिल रहा है इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो को शेयर करिएगा, चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। और बाकी दिनों का जो पीडीएफ है मैं टेलीग्राम चैनल में आज शाम को डाल दूंगा। ओके, ये वाला प्रश्न देखिए। देखिए, किस जिले के औद्योगिक क्षेत्र सिरगिट्टी में बैलिस्टिक फैब्रिक प्लांट लगाया जाएगा, है ना, तैयार किया गया है। तो यहाँ पर ऑप्शन है, करेक्ट आंसर दोस्तों इसका आंसर सी है बिलासपुर, ये भी बिलासपुर, ध्यान दीजिए इसके संबंध में। तो ये है कि डीआरडीओ की मदद से दोस्तों बिलासपुर जिले के जो है औद्योगिक क्षेत्र सिरगिट्टी में बैलिस्टिक फैब्रिक प्लांट तैयार किया जाएगा, है ना। ये तैयार हो गया है लगभग दोस्तों, ठीक है, याद रखना है। और प्लांट में बुलेट प्रूफ जैकेट का जो है निर्माण किया जाएगा और जैकेट का जो है निर्माण प्रारंभ होते ही विदेश की जो है निर्भरता कम हो जाएगी। और अभी तक बैलिस्टिक फैब्रिक के लिए कोरिया, तुर्की, इजराइल और नीदरलैंड से आयात पर ही हमारी निर्भरता रही है। ध्यान दीजिएगा कि बिलासपुर जिले के जो है युवा नमन अग्रवाल के जो है नवाचार को लेकर चर्चा शुरू हो गई है, है ना। तो यही है, इनके ही जो है प्रयास से यहाँ पर, ठीक है, ये बुलेट प्रूफ जैकेट का निर्माण किया जाएगा, ठीक है। तो ये सब है, इसको ऐड करिएगा। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, ये है देखिए भारत और किस देश के बीच एक्सरसाइज साइक्लोन का दूसरा संस्करण शुरू हुआ है? तो ऑप्शन यहाँ पर है, करेक्ट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर ये है मिस्र, ध्यान दीजिएगा। तो ये है दोस्तों कि भारत और मिस्र के बीच साइक्लोन है ना, एक्सरसाइज साइक्लोन का जो है दूसरा संस्करण 22 जनवरी 2024 को मिस्र के अंसास में शुरू हुआ है। और भारत मिस्र का जो है अभ्यास साइक्लोन के जो है दूसरे संस्करण में भारतीय दल में है ना पैराशूट रेजिमेंट विशेष बल के 25 कर्मी जो है शामिल थे। ये याद रखना है कि इस अभ्यास का जो है पहला संस्करण पिछले साल भारत में आयोजित किया गया था। ओके, देखिए देश के संविधान को हिंदी में अनुवाद करने में किस जिले के स्वतंत्रता संग्राम सेनानी घनश्याम सिंह गुप्त ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है? तो ऑप्शन को देखते हैं दोस्तों कौन से जिले से संबंधित है। तो करेक्ट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर डी दुर्ग जिला, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। देखिए प्रदेश का पहला आयुर्वेद विश्वविद्यालय किस जिले में खोला जाएगा? तो यहाँ पर ऑप्शन है दोस्तों, देखते हैं। करेक्ट आंसर है option number C Raipur. Okay, चलिए देखिए किस जिले के पुलिस द्वारा नशे के विरुद्ध नया सवेरा अभियान चलाया जा रहा है? तो ऑप्शन को देखते हैं। करेक्ट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर सी है गरियाबंद पुलिस के द्वारा। ओके, देखिए अभिजीत राज सोनी किस खेल से जुड़े हुए हैं? तो किस खेल से जुड़े हुए हैं यहाँ पर ऑप्शन है, देखते हैं दोस्तों। करेक्ट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर सी पोलो से जुड़े हुए हैं। ओके, देखिए राज्य के किस मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी को बेस्ट परफॉर्मिंग स्टेट के अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो ऑप्शन यहाँ पर है, ध्यान दीजिएगा इसको। करेक्ट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर ए है रीना बाबा साहेब कंगाले। ओके, चलिए देखिए किस कंपनी के ट्रांसलेटर में दो और भारतीय भाषाओं छत्तीसगढ़ी तथा मणिपुरी को भी शामिल किया गया है? तो ऑप्शन यहाँ पर है, ध्यान दीजिएगा। करेक्ट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर बी है माइक्रोसॉफ्ट। ओके, ध्यान दीजिए। देखिए हाल ही में मध्य प्रदेश के अभिलेखागार से प्राप्त दस्तावेजों में छत्तीसगढ़ की रियासत और वहां प्रयोग किए जाने वाली ध्वज का उल्लेख मिला है, इसमें कौन सा सही सुमेलित नहीं है? ऑप्शन यहाँ पर है, ध्यान दीजिएगा।
करेक्ट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर डी नांदगांव रियासत, लाल काला हरा, ये गलत है। ठीक है, बाकी उपरोक्त तीनों सही है दोस्तों। केंद्र सरकार ने शिक्षा में बहुभाषावाद को प्रोत्साहित करने के लिए एआई आधारित कौन सा ऐप लॉन्च किया है? यहाँ पर ऑप्शन है, करेक्ट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर बी है अनुवादनीय ऐप। ठीक है, और ये वाला प्रश्न आप लोगों के लिए है, रामलाल बरेठ किस नृत्य से जुड़े हुए हैं? इसका जवाब आप लोग को देना है कमेंट्स बॉक्स में। चलिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, कल से जो है अपने नियमित समय में आ जाएगा, माफ़ करिएगा। और इसका पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिएगा शाम तक। चैनल में तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। शुक्रिया।